हेलो दोस्तों, मैंने अपने लास्ट के वीडियो में एक्सप्लेन किया था अपनी कंट्री का यूथ भी इस ट्रेडिंग प्रोफेशन या इस day trading प्रोफेशन की तरफ देखने और सोचने लगा है और ऑफकोर्स कोशिश भी कर रहा है, पर उसके स्टार्ट करने की डायरेक्शन सही नहीं है। और यदि डायरेक्शन सही नहीं है तो कामयाबी दूर और बहुत दूर होती चली जाती है। जैसा कि BearStreet Trading Floor पे ज्वाइन करने के बाद कैंडिडेट्स को पहले ही दिन से वो पूरी अपॉर्चुनिटी मिलती है अपने स्किल को शो एंड प्रूफ करने के लिए। जो मेंटोर होता है वो तो एक या दो वीक्स में समझ जाता है उस कैंडिडेट्स की एक्चुअल सिचुएशन क्या है, उस कैंडिडेट की स्ट्रेंथ क्या है, उस कैंडिडेट्स की वीकनेस क्या है, क्योंकि उसकी जो डेली की ट्रेडिंग रिपोर्ट होती है वो सब कुछ प्रूफ कर रही होती है। जब वीकली बेसिस पे ट्रेडर के साथ one to one detail discussion होता है उसकी ट्रेडिंग रिपोर्ट और परफॉर्मेंस के बारे में, तो कैंडिडेट्स अपनी मिस्टेक्स को रियलाइज तो करते हैं क्योंकि उनकी रिपोर्ट्स उनकी एलिजिबिलिटी का एक्चुअल प्रूफ होती है, बट रियलाइज करने के बाद भी वो अपनी वे ऑफ ट्रेडिंग में चेंज नहीं कर पाते हैं। वो हर बार अपनी रिपोर्ट बुक में रिटर्न में कमिटमेंट करते हैं कि वो मिस्टेक्स को रिपीट नहीं करेंगे, पर वो अपने ट्रेडिंग बिहेवियर में चेंज नहीं ला पाते हैं। तब शुरुआत होती है उस मेंटोर के एफर्ट्स की जिसके अंडर में वो कैंडिडेट्स एज ए ट्रेनी अपनी ट्रेडिंग की प्रैक्टिस कर रहा होता है। And I am sharing the reality, facts only. उस मेंटोर को महीनों लग जाते हैं, जी महीनों लग जाते हैं उस ट्रेडर को, उस कैंडिडेट्स को डेली और वीकली बेसिस पे समझाने और उसके अंदर वो चेंज पैदा करने की जिसकी ज़रूरत होती है उस कैंडिडेट को as a profitable trader develop होने में। और ये वही टर्निंग पॉइंट है जहां कुछ कैंडिडेट्स महीनों की कोशिश के बाद अपने को फेल महसूस कर लेते हैं और गिव अप कर देते हैं, पर कुछ कैंडिडेट्स गिव अप नहीं करते हैं, अपनी कोशिश और अपनी उम्मीद जारी रखते हैं और कामयाब होते हैं। मैं यह नंबर शेयर करना ज़्यादा ज़रूरी समझता हूँ। यदि 10 कैंडिडेट्स ज्वाइन करते हैं उसमें से 5 या 6 candidates with in 6 month, ji with in 6 month give up कर देते हैं। और इसका सबसे बड़ा रीज़न होता है एक सही शुरुआत का ना होना। जब वो कैंडिडेट्स इस प्रोफेशन की तरफ अपना रुझान महसूस कर रहे होते हैं उस समय उन्हें सही डायरेक्शन या सही मार्गदर्शन नहीं मिल पाया, जिसका नतीजा उन्होंने जो नॉलेज कलेक्ट किया या उन्हें जो नॉलेज मिल पाया वो उनके फ्यूचर के लिए एक तकलीफ और परेशानी का कारण बन गया।
मैं यहाँ एक नंबर और शेयर करना जरूरी समझता हूं। यदि वो 10 कैंडिडेट्स जो ज्वाइन करते हैं, या तो वो पहले से ट्रेडिंग करके अपना लॉस या प्रॉफिट किए हुए होते हैं, या किसी सो कॉल्ड ट्रेनर या टीचर से स्टॉक मार्केट का कोर्स किया होता है या टेक्निकल एनालिसिस का कोर्स किया होता है, और वो इस गलतफहमी का शिकार हो जाते हैं कि वो ट्रेडर बन गए हैं। मैं ये नहीं कहता कि नॉलेज लेना गलत है, पर इनकम्प्लीट नॉलेज लेना खतरनाक है। एक पुरानी कहावत है, knowledge is always preceded by an assumption. There is nothing more dangerous than incomplete knowledge. और वो कैंडिडेट्स जो इनकम्प्लीट नॉलेज या गलतफहमी लेकर आते हैं वो सर्वाइव नहीं कर पाते हैं और गिव अप कर देते हैं। So the candidates who looking towards such career और day trader career opportunity have to keep in mind, start trading career in right direction at right time and don't take it lightly. मैं नेक्स्ट वीडियो में ये बताने की कोशिश करूंगा कि वो क्या सही डायरेक्शन है, वो क्या सही प्रैक्टिस की डायरेक्शन है स्टार्ट करने के लिए।